अभी हम स्टार्ट कर रहे हैं लेक्चर नंबर 27 जिसमें हम डिस्कस करेंगे example number six. Example number six में अभी यहाँ से डिवीजन शुरू हो रहा है, division, division algorithm for the polynomial. तो सबसे पहले डिवाइड करना है <clears throat> ये, ये पॉलिनोमियल को किससे, x बाई टू से। तो आप यहाँ पे लिखोगे p of x is equal to two x square plus three x plus one और g of x is equal to x plus two. जैसे ये ख़त्म होगा इसके बाद आप बोलोगे <clears throat> कि स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ लिखना x प्लस टू और यहाँ पे लिखेंगे two x square plus three x plus one. Step आपको क्लियर ही है, हम ऑलवेज ये स्टेप फॉलो करते हैं। स्टेप वन में आप क्या लिखोगे, <clears throat> तो आप लिखोगे p of x upon g of x. जो p ऑफ x होगा आप बोलोगे टू एक्स, हम फर्स्ट टर्म लेते हैं ऑलवेज याद रखना है टू एक्स स्क्वायर, और जी ऑफ एक्स है वो एक्स। आप बोलोगे सर एक बार यहाँ पे हाईलाइट कर दीजिए, तो ये रहा पोर्शन और ये रहा ये पोर्शन। हमें ऑलवेज फर्स्ट टर्म ही लिखनी होती है, आपको ये भूलना नहीं है। उसके बाद आप सॉल्व करोगे तो आएगा क्या, टू एक्स। इसको मल्टीप्लाई करेंगे <clears throat> जी ऑफ एक्स के साथ। जैसे ही ये स्टेप कंप्लीट होता है उसके बाद आपको क्या करना है, तो आप बोलोगे सर अभी मल्टीप्लाई करो, पहले तो टू एक्स यहाँ लिख दो। अभी आप लिखोगे टू एक्स, टू एक्स और यहाँ जी ऑफ एक्स की जगह लिखोगे एक्स प्लस टू। अभी मल्टीप्लाई करके सॉल्व करोगे तो आप बोलोगे सर यहाँ पे लिखो two x square plus four x, तो यहाँ पे लिखेंगे two x square plus four x, यहाँ पे हम लिखेंगे सिंपल वे में माइनस माइनस, क्योंकि जो भी साइन है उसकी ऑपोजिट साइन हमें लिखनी है, तो ये कट हो जाएगा। यहाँ करोगे तो माइनस एक्स प्लस वन। इसके होने के बाद आप देखोगे जी ऑफ एक्स की जो हाईएस्ट पावर है और आर ऑफ एक्स, मतलब यहाँ पे जो पी ऑफ एक्स बोले वो प्रॉपर रहेगा, पी ऑफ एक्स की जो पावर है दोनों की सेम पावर है, मतलब इसमें भी एक्स पावर मतलब एक्स का कोएफिशिएंट तो वन होगी हाईएस्ट पावर, और पी ऑफ एक्स में दोनों में वन पावर है। तो अभी हम कंटिन्यू करेंगे, मतलब दूसरा स्टेप शुरू होगा आगे, कम होता तो अटक जाते, तो वो आपको ध्यान रखना है। स्टेप टू लिखना शुरू करते हैं। स्टेप टू लिखेंगे p of x upon g of x, यहाँ माइनस एक्स है upon x g of x. तो आप बोलोगे सर ये क्या लिखा, तो ये स्टेप लिखा।
और यहाँ पे x सॉल्व करेंगे तो आप बोलोगे सर होगा क्या, माइनस वन। क्या होगा, माइनस वन। <clears throat> जैसे माइनस वन आएगा तो आप बोलोगे सर यहाँ माइनस वन लिख दिया, कहाँ पे, क्वेश्चन में लिख दिया। क्वेश्चन में जैसे लिखोगे आप बोलोगे सर इसके साथ आपको मल्टीप्लाई करना है जी ऑफ एक्स के साथ, <clears throat> तो लिखोगे माइनस वन और जी ऑफ एक्स कितना लिखोगे, तो आप बोलोगे एक्स प्लस टू, मल्टीप्लाई होगा तो minus x and minus two, तो जो आया वही हम लिखेंगे यहाँ पे minus x and minus two. Sign change होगी तो यहाँ पे है माइनस तो हो जाएगा प्लस, यहाँ पे है माइनस तो हो जाएगा प्लस, तो ये x तो कट हो जाएगा टू, तो आप बोलोगे टू प्लस वन हो जाएगा थ्री, तो आपका रिमाइंडर कितना होगा, रिमाइंडर होगा थ्री, क्वोशंट होगा टू माइनस एक्स। तो आपको लिखना है तो लिख सकते हो Q of x is equal to two x minus one और रिमाइंडर आर एक्स मतलब remainder of x is equal to three. इसके साथ हमारा लेक्चर नंबर ट्वेंटी सेवन और एग्जाम्पल नंबर सिक्स खत्म होगा। नेक्स्ट लेक्चर में मतलब हम चालू करेंगे एग्जाम्पल नंबर सेवन। हम सारे एग्जाम्पल कवर कर रहे हैं। सपोज कि इस बच्चे को ये एग्जाम्पल थोड़ा टफ लग रहा है तो वो लेक्चर नंबर फोर्टीन देखे, उससे उनको क्लैरिटी आ जाएगी कि वो पॉइंट कैसा है। जो पहले से फॉलो कर रहा है, कोई रीज़न की वजह से उनको स्ट्राइक नहीं हो रहा, तो लेक्चर नंबर फोर्टीन एक बार देख ले और बाद में ये सम देखेंगे तो बहुत क्लियर हो जाएगा। मिलेंगे अब नई वीडियो में ट्वेंटी एट लेक्चर में, और आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें।